लॉक्डाउन को लागू करने में जुटी हुई हैं, बैंकों और बाजारों में सतर्गता की अधेकावशकता है, जिसके लिए वे सतत प्रयास रथ हैं। कत्रिकरन, कटाई एवं प्रसंसकरन को लॉक्डाउन से छूट दी हैं। इसके अलावा बास, नारियल, सुपारी, कोको एवं मसालों की खेती, कटाई, प्रसंसकरन, पैकेजिंग, बिक्री एवं विपनन को भी लॉक्डाउन से छूट प्रदान की हैं। वित्य शेत्र के अंतरगत, कोपरेटिव क्रेडिट सुसाइटीज, एवं गैर, बैंकिंग, वित्य संस्थानों को भी न्यूंतन स्टाफ के साथ ऑपरेट करने की अनुमती दी गई है। ये भी स्पष्ट किया गया है कि ग्रामीन शेत्रों में निर्मान कारियों के अंतरगत, जलापूर्ती, बिजली, एवं दूर संचार से जुड़ी परियोजनाओं और गतिविध्यों को भी छूट है। मैं आपको ये भी बताना चाहूंगी कि आवश्यक वस्तूओं और सेवाओं की स्थिती नियंतरन में है। इसमें भारतिय डाग की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। कल हमने संच्शेप में भारतिय डाग द्वारा COVID-19 के दौरान दिये गए योगदान की चर्चा की थी। आज थोड़ी विस्तृत जानकारी आपके साथ साज़ा करना चाहूंगी। भारतिय डाग ने माल वाहक उड़ानों एवं लाल मेल मोटर वैनों द्वारा आवश्यक वस्तूओं का वितरन किया है। जैसे दवाईयां, COVID-19 केट और मेडिकल एक्विप्मेंट जैसे वेंटिलेटर्स। उन्होंने सौ टन से अधिक दवाई एवं मेडिकल एक्विप्मेंट, अस्पतालों एवं अन्य ग्राहों को तक पहुचाया है। लॉकडाउन के दौरान भारतिय डाग ने विशेश विवस्ता करके अंतर राजिय और राजियांतरिक डाग पहुचाई है। डाग विभाग प्रयास रथ है कि लोगों को उनकी पेंशन राशियों का भुकतान तथा सरकार के अन्य समाजिक लाप उनके द्वार तक पहुचाएं। आधार आधारत भुकतान प्रनाली का प्रयोग करते हुए लगबग दो लाग डाकिये और ग्रामीन डाक सेवत किसी भी बैंक से संबंधित राशी का भुकतान इंडिया पोस्ट पेमिंट बैंक के माध्यम से ग्राहकों को उनके द्वार पर सुनिश्चत करा रहे हैं। इस प्रकार सेक्रो करोर रुपे की राशी, समाजिक सुरक्षा पेंशन तथा प्रत्यक्ष लाभांतरन के रूप में विद्वाओं, वरिष्ट नागरिकों और दिव्यांग जन लाभारतियों को उनके द्वार तक मुहाया कराई गई है। भारतिय डाक ने जिला प्रशासन एवं गैर सरकारी संस्थाओं के साथ भी मिलकर खाद्य प्रदार्थ और राशन का वितरन किया है। देश के विभिन भागों में मुबाइल पोस्ट आफिस कार्य कर रहे हैं जो आधार भूत डाक और वित्य सेवा प्रदान कर रहे हैं। इन सेवाओं द्वारा लॉग डाउन पीरेड में हमारा उद्देश है के लोगों को राहत मिले। धन्यवाद। अब तक 1749 पीपल क्यों हो चुके हैं और उस तरीके से अगर देखें तो 13.06% पीपल वो रिकवर हुए हैं। कल तक कि अगर कंफर्म संख्या देखें तो 13,387 कंफर्म केसे लाए हैं। लास्ट वन डे के अंदर 1007 केस रिपोर्ट हुए हैं। लास्ट 24 आर्स में 23 नई डेट्स भी रिपोर्ट हुए हैं। हम अब तक कि अगर स्थिति को देखें तो पाते हैं कि लॉकडाउन से पहले अगर हमारे देश का डबलिंग रेट ऑफ केसे लगबग तीन दिन था तो पिछले साथ दिनों को अगर डेटा देखते हैं तो हमारे डबलिंग रेट अब 6.2 डेज है। और मैं आप लोगी दृष्टी में लाना चाहूँगा कि उन्नी स्टेट्स ऐसे हैं उन्नी स्टेट्स और यूनिट अटरिटी ऐसे हैं जहां पर की डबलिंग रेट देश के अवरेज से भी कम है और वे स्टेट्स हैं केरला, उत्राखंड, हर्याना, लद्दार, हिमाचल, चंडिगर, पॉंडिचेरी, बिहार, पुडिशा, तिलंगाना, तमिलनाडू, आंधर प्रिदेश, देली, यूपी, करनाटका, जमुन काश्मी, पंजाब, असाम और तुर्पुरा, मैं आप लोगी दृष्टी में लाना चाहूँगा कि डबलिंग रेट is a product of how we are trying to manage the situation at feed ये एक ongoing process है, और इस डबलिंग रेट को और कम करने के लिए, और बहतर करने के लिए, हमें अपनी विजिल को उसी साप से, उसी intensity से करना पड़ेगा, इसी तरह से हमने situation को एक और तरीके से analyze किया, जिसको हम कहते है growth factor, growth factor calculate किया जाता है कि जो नए cases आये हैं, उनको उससे पह portion में calculate किया जाता है, तो अगर हम इस data को भी देखे तो पाते हैं, कि अगर हम एक April से 1.2 के average growth factor को देख रहे हैं, जबकि इससे 2 हफते पहले यही growth factor 2.1 average था, 15 मार्च से 31 मार्च तक, तो हम पाते हैं कि करीब 40% decline हुआ है growth factor में, और ये decline भी तब हुआ है, जब एक साथ हम ल KLAI के cases के भी sample collect हो रहे हैं, तो हम अपना number of samples भी देश में बढ़ाते आ रहे हैं, इसे के साथ ही हमने एक outcome ratio भी calculate किया, outcome ratio calculate करते हैं, जो cases recovered हुए हैं, versus जो cases जिनमें death report हुई हैं, मैं आप लोग की दृष्टी में लाना चाहूँगा, कि देश की तरफ से देखें, तो हर case, ह हमारे हाँ पर cases हैं, करीब 80% अगर हमारे cases recover हो रहे हैं, और 20% cases में death अगर जैसे report हुई है, तो ये दूसरे देशियों से अगर compare करें, तो शायद हम कुछ बहतर कर रहे हैं, और हमें इसे और बहतर करने की, हमें effort करना है कि हम अपना treatment और care further improve करते रहें, ताकि हम इस ratio में further improvement ला सकें, साथ ही 5 लाख rapid antibody testers सभी राजियों और जिलों में जहां पर भी high case burden नोट किया गया था, वहाँ वित्रित किया जा रही हैं, कल एंस ने भी COVID-19 से संबंदिट mechanical ventilation management पर physicians की एक online training को organize किया था, आज मानिये group of ministers जो हमारे मानिये health मंत्री के अध्यक्षता में, उसमें further roadmap lockdown और extended lockdown के स्थिति में हमारा क्या direction होना चाहिए, उस पर एक विस्तरच चर्चा हुई, उसमें मुख्यता है diagnosis, vaccines, drugs, hospital equipment accessories और general wellness से निमटने के लिए science and tech institute जो हैं, उनके efforts का review किया गया, हमारे को यह लड़ाई हर frontier पर लड़नी है, और field पर लड़ाई लड़ते हुए, एक हमार frontier is science and tech, जिसके द्वारा हमें इस लड़ाई को आखिर में जीतना पड़ेगा, उसी के तहत, council for scientific and industrial research, department of biotechnology, department of science and technology, और department of atomic energy, वहाँ पर continue this vision में efforts चल रहे हैं, जिसके तहती, इन चार organizations ने testing capacity को बढ़ाने के लिए भी, अपनी 30 labs का योगदान दिया है, हमारे efforts primarily focused हैं, new, rapid और accurate diagnostic kits बनाने में, जो कि अपना result 30 minute में दे सकें, साथ ही innovative pooling strategies बनाने में, ताकि हम limited test होते हो भी, अगर उसको और expand करने चाहें, larger number of people cover करने चाहें, उसके लिए काम कर सकें, इसके साथ ही indigenous synthesis, जो critical components है हमारे को domesticated production के लिए उसको हम कैसे बढ़ाएं, उस पर efforts हो रहे हैं, साथ ही viral sequencing, जिसके द्वारा हम epidemiology और potentially important mutations को identify कर सकें, उस पर काम चल रहा है, इसके साथ ही vaccine development की दिशा में inactivated virus, antibodies to major antigens, monoclonals और RNA based vaccines पर भी काम किया जा रहा है, भारत global partners के साथ काम कर रहा है, ताकि हम ये सुनिशित कर सकें, कि हमारी effective vaccines develop की जाएं, और हम जल से जल उसको public को मुहिया करा सकें, यह है एक time consuming efforts है, लेकिन हमारे सारे actions इस पर focus हैं, कि कैसे हम इस process को speed up करें, इसी के तहट recombinant BCG और mycobacterium indica strange जैसे immune boosting devices पर भी काम हो रहा है, convalescent plasma therapy पर भी कुछ sites पर काम चल रहा है, BBT ने इसके साथ ही last scale efforts लिये हैं, कि कैसे human monoclobal antibodies for COVID-19 पर काम करें, इसके साथ ही एक और wish है बहुत मुख्य है, वह है कि हम effective drugs पर भी कुछ काम करें, हमारे सामने वर्तमान में कई potential drugs हैं, जिसमें से कोई भी fully proven नहीं है, और उनमें से कोई भी अगर इंडिया में नहीं बनती है, तो उस पर भी हमें effort करने की ज़रुरत है, इसी समय में जब ये uncertainty है, तो हमारा effort है कि इंडिया इस drugs manufacturing, drugs multiprocess में काम करें, एक multi-pronged रन्निती के तहट हम काम कर रहे हैं, जिसमें की immune system को boost करने में भारत की जो traditional knowledge है, उसका भी ध्यान रखा जा रहा है, भारत Already World Health Organization के साथ Solidity Trial में एक participant है, जिसके माध्यम से हम different drug therapies की effectiveness को determine कर रहे हैं, scientific task force existing drugs को re-evaluate कर रहे हैं, ताकि उनको जरुत पड़े तो COVID-19 के लिए re-purpose किया जा सके, anti-viral drugs ने जो कुछ studies में abroad में हमें initial promise दिखाया है, CISR की lab के द्वारा इन drugs पर भी काम चल रहा है, जिसमें की मुखित है, उम्भी फिनोफीर और सेविपी रवीर ड्रक्स जो हैं, उनके indigenous synthesis के लिए भी हम कार्य कर रहे हैं, phytopharmaceuticals और traditional medicine systems को भी हम explore कर रहे हैं, साथ ही हमारा एक major effort है कि जब हम ये exercise कर रहे हैं, तो जो हमारे approval systems हैं between ministry of health and research organization, हम उनको भी त्वर्गती से करें, ताकि हम जल्दी से जल्दी जो भी हमारी research हो उसको public तक ले जा सकें, इसके साथ ही personal protective equipment, oxygen concentrators, ventilators और SEA insulatory support devices पर भी CSIR की engineering labs, शी चित्रा institute द्वारा indigenous designs बनाये जा रहे हैं, एक manufacturing facilities को आंधरा medtech zone में Department of Biotechnology ने already support किया है, RT-PCR kits का indigenous manufacturers पर काम हो रहा है, और हम उस सिर्थी में होंगे कि indigenous ली इसमें 10 लाग kit पर मन्त मई में बनाई जा सकें, साथ ही rapid antibody detection kits पर भी हम काम कर रहे हैं, और मई तक हम लोग 10 लाग rapid indigenous kits, detection kits बना पाएंगे, ventilator manufacturing के लिए भी हमारी capacity हमारे scientific institutes में 6000 ventilator पर मन्त की capacity create करिया ही है, इस तरीके से diagnostics हों, therapeutics हों या vaccines हों, इसमें necessary effort पर war footing से monitor किया जा रहा है, कल स्वास्थे मंतराले की तरफ से states के साथ video conference करते हुए, हमने states को कुछ forecasting tools भी share किये हैं, जिसके द्वारा state और district level पर उनका जो preparatory exercise है in terms of covid dedicated hospital, in terms of covid dedicated care centers, उसकी वह analysis करके पास सकते हैं कि वह sufficient है या नहीं, और अगर नहीं है, तो उनको किस direction में effort करना चाहिए based on the expected case load, इसी तरीके से dedicated covid hospitals और dedicated covid health centers, देश में दिन प्रति दिन पर हम काम कर रहे हैं, जिसके तहट 19.1919 covid dedicated hospitals और covid health centers बनाय जा चुके हैं, total of अगर उसमें देखें, तो 1,73,000 isolation beds और 21,800 ICU beds में उसके द्वारा तयार किये जा चुके हैं, यह मैं आप लोग की दर्श्टी में इसलिए लाना चाहता हूँ कि हर तरीके से effort चल रहा है कि अगर केसे दाएं, देश हर तरीके से उससे निमंटने लिए तयार है, इसी के तहरत हर स्टीट में, हर डिस्टिक्स में effort चल रहे हैं, जब चारों तरफ देश में effort चल रहे हैं, तो उस समय में किसी एक particular स्टीट में कोई positive effort मैं आप लोग की दर्श्टी में लाना चाहूँगा, जैसे कि आज उधारन की तौर पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि कैसे एहमदाबाद में एक dedicated COVID hospital बनाया जा रहा है, गुजराब के एहमदाबाद का सिविल अस्पताल, COVID-19 की महमारी के बीच, एहमदाबाद का ये सिविल अस्पताल, कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए बरदान साबित हो रहा है, अपनी उन्नत सुधाईं और तपनीकी विशिष्टाओं के साथ इसे सिर्फ पास दिनों में ही COVID dedicated hospital में तद्दील किया गया है, तो सब परिश्चितियों में जो equipment से दवाईयों का जथ्था है, रिक्वाइर्मेंट जो consumables की है, डॉक्टर्स और नर्सिंग साथ और जो healthcare worker है, उसके लिए जो protection की सुधा है, जिसमें simple mask, N95 mask और PPE kit जो होती है, वो सब की सुधा हमने मुहिया करा के रखी है, बारहसो बिस्तरों और 228 ventilator bed की सुविधाओं के साथ, हर तरह के COVID मरीजों को हर संभव सहता ये अस्पताल उप्लब्ध करा रहा है, जब मरीज आएगा, तो उनको पहले OPD में screening किया जाएगा, फिर उनका testing होगा, उनका extra sonography, laboratory test वगेरा हो जाएगा, और जो suspected case से उनको हम भरती कर सकते हैं, और जो suspected case नहीं है, उनको हम वहीं से दवाई देखे घर बेश सकते हैं, अगर कोई मरीज serious condition में या critical condition में आता है, तो उसके लिए हमने OPD के पास ही एक triageria बना के रखा है, जिसमें के ventilator और multiparamonitor और infusion pump वगेरा सब सुविधा हमने तयार किया है, OPD से ICU तक संदिक्द मरीजों से लेकर गंभीर मरीजों तक हर स्तर पर यहां उपलब्ध चिकत्सा सुविधाईं लोगों को COVID से लड़ने को लेकर हौसला दे रही हैं, COVID positive बरीज अगर बच्चा है तो यहां pediatric ward भी उपलब्ध है, अगर कोई भजूर्ग है या किसी को गुर्दे की समस्या है तो dialysis की सुविधा भी इसी COVID हस्पताल में मौझूद है, पेशन्ट की condition जैसे जो वो stable patient है या critical patient है उस इसाब से और दूसरी बात कि उसको diabetes, hypertension या कोई high risk बीमारी जैसे heart की बीमारी या kidney की बीमारी है, तो उस तरह से उनको अलग प्रकार की सुविधा और treatment सबकी जरुत होती है, उसके इसाब से रखते हैं। समय के साथ जैसे ही नए-नए मामले आ रहे हैं, सारे medical staff जरुवत के मताबिक, duty के बाद अस्पताल में ही रह रहे हैं, ताकि वो हर समय अपनी सेमाएं देने के लिए तयार रहें। जो staff काम करेगा डॉक्टर से लेके housekeeping तक, वो 8 गंटे की duty करेगा, फिर 16 गंटे वो आराम करेगा, उनके आराम करने के लिए और रहने के लिए हमने hospital में ही जो अलग-अलग block से उनमें isolation करके, हमने उनके रहने की और खाने की सुविधा मोया कराई है। कोविट की इस चुनावती पूर्ण स्थिती में medical staff खुद के बचाओ के लिए भी सारी जरूरी साथानिया बरप रही हैं। इस अस्पताल के लाबा गुजरात सरकार राज्य के सभी शहरों में बने इसी तरह के COVID-19 संकरवन का परीक्षण कर रही हैं। बल्कि गुजरात में इस वहमारी पर लगाम भी लगा रही है। हमारे बाकी भी जो लोकेशन पेमाने में दस से भी जादा केसों मिल रहे थे जैसे के विभावनगर, सूरत, राजकोट और गादी नगर अजवेल और वडोधरा तो इस वजह से उसमें भी हमने बहुत अग्रेसिव टेस्टिंग करने का इतनिरने विया। राजकोट, सूरत और वडोपरा शहरों में भी 250 बेट के कोबिड अस्पताल और गुजरात के बाकी सभी जिलों में बने 100 बेट के कोबिड अस्पताल भी पूरे राज्जे के कोबिड की चुरौपी को मुहतोर जवाब दे रही है। आज ज़रूरत है कि हम अपना फोकस कंटेन्मेंट स्ट्राटिजीज पर फीड में बनाएं। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग को इस बिहेवरल प्रॉसेस के रुप में अपनी लाइट में इंडॉल करें। हम फोकस करें रेस्पिरिटरी एटिकेट्स पर, हैंड हाइजीन पर, एंवायमेटल हाइजीन पर हमें सब को मिलकर किसी भी तरीके से इस बिमारी से लड़ना है, जीतना है। धन्यवाद। कल तक हमने 3,19,400 पेशेंट्स की टेस्ट की है। कल एक दिन में 28,340 टेस्ट हुए। उनमें के 23,932 जो टेस्ट है वो आईसे मान नेटवर्क के अभी 183 लाब्स हैं उनमें हुए। 4,408 यह 80 जो प्राइवेट लाब्स हैं उनमें हुए थे। फर्स्ट क्वेस्टिन प्रम जितिन्दर तिवारी इंदुतन समचर्ण। लोगों को बहुत परिशानी हो रही है। जर्नल फिजीसियन्स भी महलों में नहीं बैट रहे हैं क्योंकि उनके पास प्रॉपर किट नहीं है। तो जो जर्नल जो सामाने रोगी हैं उनको इन दिनों बहुत परिशानी होनी शुरू हुए है। सरकार उनके बारे में का सोच रही है। देखें दो प्रॉसेस हैं। एक तो हमने इससे पहले बताया है कि इन्सेक्शन डिलीज से डील कर रहे हैं तो छोटी मुटी बिमारी हो तो हमें हॉस्पिटल ना जाएं। हम ऑनलाइन पदिती का इस्तेमाल करके टेली मेडिसीन के थूँ टेली कंसल्टेशन के थूँ वो पर्टिगलर सपोर्ट ले सकते हैं। अगर कोई इलेक्टिव सरजरीज हैं अगर हम उसे कुछ दिनों के लिए अवाइड कर सकते हैं उसको अवाइड किया जाए। इसके साथ ही इसके अलावा जो नौन इलेक्टिव सरजरीज हैं या जो नौन इलेक्टिव इंटरवेंशन मेडिकल लेवल पर हैं तो कल मैंने आपको बताया था हमने बहुत डिटेल गाइड लाइन इशू की है कि जो हमारे कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल्स के अला हमारा मेजर अफ़र्ट है कि किसी भी तरीके से कम से कम इंफेक्शन सहले है अनलाइन क्वेस्टिटल्स प्राइवेट होस्पिटल्स है अर्डी स्टर्ट दूजिंग पूलिंग टेस्ट अर्थे अलाओ अनुट पूल टेस्ट अरलोग यह जो कल हमने बोला पूल टेस्ट के लिए हम लोगों ने गाइड लाइन इशू की जहां भी यह सर्वेलन्स के लिए हमने ज्यादा तर बोला था जहां भी सिरो पॉजिटिविटी रेट दो परसेंट से कम है वहाँ पाँच सैंपल इकटा करके उनकी टेस्ट की जा सकती है तो हमको कम टेस्ट करके हमको यह पता चलेगा कि यह infection जो है कैसे बढ़ रहा है अब यह private hospital की जो बात कर रहे हैं इसमें individual के diagnosis के लिए कर रहे हैं यहां जहां भी कोई मरीज आते हैं पाँच मरीज एक साथ आये हैं तो पाँच लोगों का टेस्ट उनका सैंपल मिक्स करके पाँच लोगों की टेस्ट की जा रही है वो टेस्ट जब positive आती है अगर समझ लिजए वो positive आई तो वो positive टेस्ट के हर sample की फिर एक बार test करना पड़ता है और अगर समझे वो टेस्ट negative आई तो पाचों की points negative करके हमको बोलना पड़ता है अब इसमें सिर्फ ये individual diagnosis के लिए हमने इसलिए नहीं बोला था कि individual diagnosis अगर pooling करके करें तो उसके कीमत जो charge की जा रही है उस पे आसर पड़ेगा समझ लीजे 5 की test की तो आप सबको मैं उतना ही cost नहीं दे सकता हूँ उसके बारे में शायद private hospital सोच है वानतिका घोष So you just showed us the Ahmedabad COVID hospital, earlier you had shown us the Agra model we are hearing a lot about how Kerala has not just flattened the curve but it's actually bent it can you tell us what Kerala is doing right Ma'am, actually the major effort is not only Kerala, across the country and when I am showing you some success stories of some parts of the country I am sure Kerala is also one of them and I had actually planned out, I was discussing that maybe over a period of time we show you Kerala also so what Kerala has primarily also focused is as part of our containment strategy how to actually delineate the area how to do effective contact tracing ensure proper quarantine processes put in place clinical management of all the cases and in turn this is what is actually leading to a good success at the field level so it is important for us through you what we are trying to actually request is that lot of efforts are being done at field level across the states, across the country and through those efforts we also want to motivate others across the country so that collectively we can take this battle Another on-right question Does anyone know if people brought death from respiratory illness are being tested for COVID? Sir, like anybody who comes to a respiratory illness in hospital, as part of our SARI and ILI we say that if it is possible if it is possible we will test immediately I think we will test immediately so to that extent we will test and when the required testing protocol is done with it and if it is positive then it will be treatment then it will be treatment होता है